नमस्कार साथियों, मैं जोगिंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC MAKER पर। आज जैसा कि आप सभी को पता है, आपकी 11 बजे जो क्लास है ये चल रही है जीएस की। सभी को very very good morning, good morning. याद रखिएगा सुबह 11 बजे क्लास हमारी जीएस की चल रही है, जिसमें हम उन सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को करते हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा जरूरी है, जो आपके एग्जाम में आते हैं उन सभी प्रश्नों को जो है हम यहाँ पर करते हैं। याद रखिएगा इस समय आपके SSC MAKER ऐप पर कुछ बैचेस जो हैं वो ऑनगोइंग हैं। इनमें से एक है आपका फौजी बैच एसएससी जीडी के लिए, आरंभ बैच प्री और मेंस दोनों सीजीएल के लिए, श्योर सिलेक्शन बैच एमटीएस के लिए और सीएचएसएल के लिए भी आपके पास श्योर सिलेक्शन बैच है। तो इन बैचेस के साथ जरूर जुड़िए ताकि अपनी की जो तैयारी है, जो आपका तैयारी का स्तर है वो और बढ़ सके और एग्जाम में बेहतर प्रदर्शन आप कर सकें। याद रखिएगा जीके जीएस की क्लास है 11 बजे, बहुत महत्वपूर्ण क्लास है। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आएंगे, उन सारे प्रश्नों को जो है हम यहाँ पर कराएंगे। तो आप सभी एक बार इस क्लास को शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण ये आपकी क्लास है। चलिए पहला क्वेश्चन है, कलिंग युद्ध के बाद निम्न में से किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया? रूपांतरण को दर्ज किया, इसका कहने का मतलब यह है कि अशोक जो है वो धम्म युद्ध नीति में मानते थे, पर इनमें से जब कलिंग वॉर हुई आपकी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, उसके बाद जो है उन्होंने युद्ध नीति को छोड़कर धम्म नीति को अपना लिया। तो जो धम्म नीति है उसका जिक्र इनमें से किस आ, जो रॉक एडिक्ट है इसमें आया है, ये आपसे पूछ रहा है। देखो उनके कई जो एडिक्ट है, आ, जो मैं कहूँ अगर जो शिलालेख है <clears throat> वो हैं, और उनमें से एक एक करके हम जान लेते हैं कि कौन सा क्या है। जैसे सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं, चौदह जो दीर्घ शिलालेख है उनमें से किसमें क्या है, ठीक है। अगर पहले की बात करें तो इसमें लिखा है किसी भी पशु वध न किया जाए तथा राजकीय एवं मनोरंजन एवं तथा उत्सव न किए जाने का आदेश दिया गया। इसमें जो पशु वध है उसे के निषेध के बारे में बात की गई है। द्वितीय, मनुष्यों और पशुओं के लिए चिकित्सालय खुलवाना और उनमें औषधि की व्यवस्था करना, मनुष्यों एवं पशुओं के कल्याण के लिए मार्गों पर छायादार वृक्ष लगवाने तथा पानी की व्यवस्था के लिए कुएं खुदवाए, ये दूसरे में है। तीसरे में है आपका राजकीय पदाधिकारियों को आदेश दिए गए कि प्रति पांच वर्षों के बाद धर्म प्रचार के लिए दौरे पर जाएं। चौथे में कहा गया है राजकीय पदाधिकारियों को आदेश दिए गए हैं कि व्यवहार के सनातन नियमों यथा नैतिकता, दया को सर्वत्र प्रचार प्रसार किया जाए। पांचवा, इनमें धर्म महामात्रों की नियुक्ति तथा धर्म और नैतिकता के प्रचार और प्रसार के आदेश का वर्णन है। छठे में है आपका राजकीय पदाधिकारियों को स्पष्ट आदेश देता है कि सर्वलोक हित से संबंधित कुछ भी प्रशासनिक सुझाव मुझे किसी भी स्थान पर या किसी भी समय दिए जा सकते हैं। सप्तम में मतलब सातवें में सभी जाति संप्रदाय के व्यक्ति सब स्थानों पर रह सकें, क्योंकि वे सभी आत्मसंयम एवं हृदय की पवित्रता चाहते हैं। ये इसमें है। आठवें में है, राज्याभिषेक के दसवें वर्ष अशोक ने संबोधि यानी कि बोध गया की यात्रा कर धर्म यात्राओं का प्रारंभ किया, श्रमण के प्रति उचित बर्ताव करने का उपदेश दिया गया। मतलब इसमें वही है, जब बोधिसत्व जब इन्होंने जो है यात्रा की थी और ये लुम्बनी गए थे, वहां इन्होंने रुम्मिनदेई स्तंभ जो है खुदवाया था और उस पर अंकित कराया था कि महात्मा बुद्ध का जन्म यही हुआ है। ठीक, नौवें में है आपका दास और सेवकों के प्रति शिष्टाचार का अनुपालन करें, जानवरों के प्रति उदारता, ब्राह्मण एवं श्रमण के प्रति उचित बर्ताव करने का आदेश दिया गया। दसवें में घोषणा की जाए कि यश और कीर्ति के लिए नैतिकता होनी चाहिए। ये था आपका दस। बाकी के बच्चे और हैं, उन्हें हम देखते हैं अभी क्या है। <clears throat> ये आपको उम्मीद कर, मतलब आपको देखने में तो नहीं आया होगा, पर ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, आप वहां से इसे पढ़ सकते हैं। ग्यारहवें की बात करूं तो ग्यारहवें में क्या है, उम्मीद कर... <clears throat> एक मिनट, बेटा मिनट बस। ग्यारह में क्या कहता है, ग्यारह में कहता है धम्म नीति की व्याख्या की गई। दोबारा से करता हूं। ग्यारहवा क्या कह रहा है, ग्यारहवा शिलालेख धम्म नीति की व्याख्या की गई, विभिन्न अवसरों पर किए जाने वाले दान की चर्चा की गई। बारहवां कहता है किसी को भी अकारण अपने धम्म की बड़ाई, दूसरे के धम्म की निंदा नहीं करनी चाहिए, एक ना एक कारण से सभी धर्मों का आदर करना चाहिए। अर्थात यह शिलालेख धार्मिक उदारता का परिचय देता है। ठीक है, अगर मैं बात करूं तेरह, इसमें राज्याभिषेक के आठवें वर्ष कलिंग विजय का उल्लेख है, सीमावर्ती राज्यों और पांच यूनानी राज्यों का भी उल्लेख है। अशोक अपने उत्तराधिकारी को धम्म विजय के लिए भी कहता है, कहता है कि धम्म विजय की जानी चाहिए, युद्ध विजय की आवश्यकता नहीं है। चौदहवा, अशोक अपने विशाल साम्राज्य के विभिन्न स्थानों पर शिलाओं के ऊपर धम्म लिपिबद्ध कराया, जिसे धम्म प्रशासन संबंधी सूचना का विवरण मिल सके। देखो इसमें अगर आपने ध्यान दिया हो बारहवें में, तो बारहवें में जो है उन्होंने जो आ, कलिंग जो युद्ध है उससे पहले जो उनका रूपांतरण है इसमें लिखा नहीं है, पर जो बारहवां है इसी में आपको याद रखना है, इसमें दूसरों के धम्म की निंदा करना, अपने धम्म की बड़ाई करना अकारण, इन सब चीजों के बारे में बात की गई है। और इसी में इन्होंने बताया भी था कि आ, इसी में इन्होंने कहा है कि आ, जो यु, कलिंग युद्ध है उसके बाद इन्होंने युद्ध नीति छोड़कर धम्म नीति को अपना लिया था, वो इसी के तहत है, तो ये आपको याद रखना है। शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था छह सौ 1627 में, 1674 में, 1670 में, 1680 में। शिवाजी वाज कोरोनेटेड, शिवाजी महाराज का जो जर, आ, जो राज्याभिषेक है ये कब हुआ था ये आपसे पूछ रहा है। इससे पहले शिवाजी महाराज का जो जन्म है ये कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा ये 1630 में हुआ था और शिवनेरी दुर्ग में हुआ था। कहाँ पर? शिवनेरी दुर्ग में 1630 में इनका जन्म हुआ है, तो ये आपको याद रखना है। इनकी मृत्यु के बारे में अगर हम बात करते हैं तो याद रखिएगा इनकी मृत्यु 1680 में हुई है, तो ये भी आपको याद रखना है। और ये रायगढ़ के किले में हुई है। ठीक, एक क्वेश्चन आता है, इन्होंने अफजल जो था उसे कब मारा था? तो याद रखिएगा उसे उन्होंने 1659 में मारा था, तो ये आपको याद रखना है। शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ कब था? तो याद रखिएगा 1674 में। कब? 1674 में शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था, तो ये भी आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्न सुल्तान कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, बलबन, इल्तुतमिश और Alauddin Khilji. Who among the following was the first sovereign sultan of Delhi? Qutubuddin Aibak, Balban, Iltutmish और अलाउद्दीन खिलजी। याद रखिएगा इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा इल्तुतमिश। अब तुम्हारे दिमाग में एक सवाल आएगा कि यार जो आ, दिल्ली है इसके पर जो वंश है मुस्लिम वंश, उनकी स्थापना करने वाला तो कुतुबुद्दीन ऐबक था, क्योंकि जाहिर सी बात है बारह सौ छह में जो है गुलाम वंश या इल्बरी वंश या मामलुक वंश की स्थापना किसने की थी? तो वो तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। तो ये कैसे हो गया? तो याद रखना जो कुतुबुद्दीन ऐबक है ना उसने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी, और जब उसने इस वंश की स्थापना की उस समय भी वो दासता से मुक्त नहीं था। बेशक गौरी जो है वो मर गया था, गौरी का वो गुलाम था, पर गौरी ने उसे दासता से मुक्त नहीं किया था। गौरी के किसी परिवार वाले को पकड़कर पैसे देके उससे दासता प्राप्त करने का जो है <clears throat> दासता मुक्ति पत्र जो है वो उसने प्राप्त किया था, और फिर जो है उसने खुद को स्वतंत्र घोषित किया था। लेकिन फिर भी उसने अपने आप को जो है सुल्तान की उपाधि नहीं दी। सुल्तान की उपाधि से के बाद जिसने दी वो दी इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश को जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने गौरी के सामने ही, मतलब एक युद्ध में गौरी के कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए और गौरी के लिए लड़ रहा था इल्तुतमिश, तो इसकी वीरता से प्रभावित होकर जो गौरी है इसने कुतुबुद्दीन ऐबक से कहा था कि इसे दासता से मुक्त कर दो। तो ये जो इल्तुतमिश है ये पहले से ही दासता से मुक्त था। साथ में इसने जो खलीफा वगैरह से उनसे भी प्रमाण लिया था कि मैं जो है आपकी ओर से यहाँ पर शासन कर रहा हूँ, और फिर जो है इसने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। तो पहला प्रभुता संपन्न जो सुल्तान था वो यही था, तो ये आपको याद रखना है। ठीक, 1738 ईस्वी में अरबों को पराजित किया था। 1738 ईस्वी में अरबों को पराजित किया किसने? प्रतिहारों ने, राष्ट्रकूटों ने, चालुक्यों ने और पालों ने। Arabs were defeated in 738, मतलब देखो 712 ईस्वी में अरब की पहली विजय हुई और वो मोहम्मद बिन कासिम के समय में हुई। ठीक है, किसके? मोहम्मद बिन कासिम के समय में हुई, जिसमें उसने राजा दाहिर को हराया था। इसके कुछ समय बाद जब ये इधर की ओर प्रसार कर रहे थे तो जो प्रतिहार थे उन्होंने इन्हें हरा दिया और उनके बाद जो प्रतिहार वंश था इसे एक कहते हैं ना स्वीकृति मिल गई कि हाँ अब ये भी एक राजा है या वंश है, इसे ऐसे मानो। आ, याद रखना आ, इसे ऐसे कह सकते हैं कि जो प्रतिहार थे आ, जो विदेशी हुआ करते थे उन्हें मलेच्छ कहा जाता था। तो प्रतिहारों ने मलेच्छों को पीछे ढकेला था, उन्हें हराया था। तो ये आपको याद रखना, सही जवाब हो जाएगा आपका ए। अगर पूछी जाए प्रतिहार वंश, गुर्जर प्रतिहार जो है इसकी स्थापना किसने की, संस्थापक कौन था इसका, तो याद रखिएगा ये था नागभट्ट। कौन था? नागभट्ट। चालुक्यों में याद रखिएगा दो चालुक्य थे, एक थे बादामी और दूसरे थे कल्याणी। कल्याणी के जो चालुक्य थे, जिनकी राजधानी कल्याणी थी, इसको जिसने संस्थापित किया था या जिसका जो संस्थापक था वो था तैलप। और अगर मैं बादामी की बात करूं तो इसे किया है पुलकेशिन प्रथम ने। किसने? पुलकेशिन प्रथम ने। तो ये आपको याद रखना है। राष्ट्रकूट वंश की जो स्थापना है ये की गई है दंती दुर्ग के द्वारा। किसके द्वारा? दंती दुर्ग के द्वारा। और पालों की मैं बात करूं तो ये 750 ईस्वी के लगभग एक गोपाल नाम का गढ़रिया था, उसने इस वंश की स्थापना की थी। गोपाल, गोपाल के बारे में याद रखिएगा, इसी ने ओदंतपुरी, इसने एक विश्वविद्यालय है ओदंतपुरी, इसकी क्या की थी, इसकी आ, एक तरह से कह सकते हैं नींव रखी थी, विश्वविद्यालय था। इसी का शासक था, पाल वंश का ही शासक था एक धर्मपाल। इसने याद रखिएगा विक्रमशिला, इसकी विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना की थी, ये भी जो है बिहार में है, ये आपको याद रखना है। आगे निम्नलिखित में से विद्या की सबसे पुरानी पीठ कौन सी है? ये चार आप देख रहे हैं ऑप्शन में, इन चारों में से विद्या की सबसे पुरानी पीठ कौन सी है? तक्षशिला है, नालंदा है, विक्रमशिला या उज्जैन है। Which of the following is the oldest Peeth of Vidya? Takshashila, Nalanda, Vikramshila या उज्जैन? तो याद रखिएगा तक्षशिला सबसे पुरानी है। चाणक्य तक्षशिला से पढ़े थे, चंद्रगुप्त मौर्य तक्षशिला से पढ़े थे, और बाद में कनिष्क के समय के जो थे जैसे चरक वगैरह, ये भी तक्षशिला से पढ़े हुए थे। विक्रमशिला मैंने अभी बताया 750 के लगभग, मतलब 750 में उदंतपुरी, उसके कुछ सालों बाद विक्रमशिला, विक्रमशिला जो कि धर्मपाल थे उन्होंने बनाया था। नालंदा गुप्त समय में कुमार गुप्त ने बनवाया था, ठीक है। उज्जैन में जो पीठ थी वो भी बाद में गठित हुई है। सबसे पहली जो पीठ थी ये तक्षशिला थी, और तक्षशिला आज के पाकिस्तान में है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक। आगे तक्षशिला यूनिवर्सिटी थी उस समय, अगर देखा जाए तो देश विदेश से लोग वहां पढ़ने आते थे तक्षशिला में, ठीक।
विधि का शासन की संकल्पना कहाँ की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेषता है? विधि का शासन यानी रूल ऑफ लॉ, ये इन चार में से कौन सा एक देश है जिसकी क्या है, जिसकी एक तरह से कहें खूबी है या कहें विशेषता है एक तरह से, ब्रिटेन, यूएसए, फ्रांस और स्विट्जरलैंड। तो याद रखिएगा रूल ऑफ लॉ मतलब रूल के आगे कोई नहीं, जो कानून है उसके आगे कोई नहीं है, ये है ब्रिटेन की खूबी। और इसी से हमने रूल ऑफ लॉ अपने यहाँ पर भी लिया है। अगर मैं स्विट्जरलैंड की बात करूं तो याद रखिएगा जो स्विट्जरलैंड है इससे हमने आ, अच्छा एक काम करो, वैसे मैं बता सकता हूँ पर तुम बताओ, कमेंट में लिखकर बताओ क्या हमने स्विट्जरलैंड से कुछ लिया है या नहीं लिया है, बताओ। फ्रांस से हमने बंधुत्व की भावना लिया है, यूएसए से हमने जुडिशियल रिव्यू, पीआईएल और भी बहुत सी चीजें, फंडामेंटल राइट वगैरह लिए हैं, लेकिन संविधान लिया है, है ना। संघवाद की बेसिकली संघवाद की तो अवधारणा ये है कि सशक्त केंद्र के साथ संघ की अवधारणा हमने कनाडा से ली है, तो ये याद रखना। प्रधानमंत्री प्रेसिडेंट का पद हमने लिया है, प्रेसिडेंट को पद से हटाने की प्रक्रिया हमने वहां से ली है, तो याद रखिएगा। टोटल कितने देश हैं जिससे हमने अपने संविधान में कुछ ना कुछ लिया है? टोटल कितने देश हैं जिनसे हमने अपने संविधान के लिए कुछ ना कुछ लिया है? टेलीग्राफ लाइन सर्वप्रथम कहां से कहां तक बिछाई गई? कलकत्ता से आगरा, आगरा से जयपुर, कलकत्ता से रानीगंज और दिल्ली से Shimla. From where was the telegraph line first laid? Calcutta to Agra, Agra to Jaipur, Calcutta to Raniganj और दिल्ली टू शिमला। कहां से कहां तक बिछाई गई पहली बार? ये बिछाई गई थी आपकी 1853 में। 1853 वो ईयर है जब ट्रेन भी चली थी भारत में, और ये मुंबई से थाने तक चली थी, ये याद रखिएगा। इसी समय 1853 54 में टेलीग्राफ योजना शुरू हुई, सॉरी टेलीग्राफ जो है या जिसे कहें तार, जो तार था, यह सिस्टम शुरू हुआ। और पहला जो हुआ ये हुआ आगरा से कलकत्ता, आगरा से कलकत्ता, ठीक। तो ये आपको याद रखना है। टेलीग्राफ लाइन सर्वप्रथम कहां से कहां हुई? तो ये हुई है कलकत्ता से आगरा या आगरा से कलकत्ता। किसके समय में हुई है? तो याद रखिएगा डलहौजी के समय में। किसके? डलहौजी के समय में ये हुई है, तो ये याद रखिएगा। किस राष्ट्रीय संघ के सदस्यों का नेतृत्व चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह ने किया? इनमें से कौन सा वह संघ है जिसका नेतृत्व चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह के द्वारा किया गया? The member of which nation national union were led by Chandrashekhar Azad and Bhagat Singh? Hindustan Socialist Republic Association, Indian National Congress, Communist Party of India, National Service Union. क्या हो जाएगा? देखो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना की थी एम एन रॉय ने, ठीक है। कब की है? तो याद रखिएगा लगभग 1925 में ये की है और कानपुर में की है। देखो जो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन है ये पहले एच आर ए हुआ करता था, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन।
इसकी स्थापना 1924 में कानपुर में की गई थी, सान्याल, बिस्मिल, आजाद और इनके सहयोगियों ने मिलकर, ठीक है। बाद में 1928 में भगत सिंह के कहने पर इसमें सोशलिस्ट शब्द जोड़ दिया गया, जो कि दिल्ली में फिरोजशाह कोटला नामक जो जगह है ना, उस पर जो है जोड़ा गया था। तो ये आपको याद रखना, ठीक है। तो इन्होंने किसका किया था? तो इन्होंने किया है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का। और अगर इंडियन नेशनल कांग्रेस की हम बात करते हैं तो ए ओ ह्यूम ने 1885 में, ए ओ ह्यूम ने 1885 में इसका गठन किया था। तो ये आपको याद रखना है। कमेंट में लिखकर बताओ, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताए हैं कि तीन यूरोपीय जिन्होंने जो है आ, इसकी अध्यक्षता की है, कौन कौन से हैं वो आपको कमेंट में लिखकर बताने। कौन राज्य योजना बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में काम करता है? कौन राज्य योजना बोर्ड, कौन राज्य नहीं, कौन राज्य योजना बोर्ड नहीं, मतलब कौन है इनमें से जो राज्य योजना बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में काम करता है? राज्यपाल, स्पीकर, विपक्षी पक्ष का नेता या मुख्यमंत्री। Who act as the chairman of the state planning board? Governor, speaker, leader of opposition और चीफ मिनिस्टर। तो देखो, जैसे अगर योजना बोर्ड अब तो नहीं है, पहले पहले था तो उसके जो अध्यक्ष हुआ करते थे वो हुआ करते थे पीएम। उसी की तर्ज पर राज्यों के लिए भी बनाया गया और राज्यों में इसकी जो अध्यक्षता है ये करता है मुख्यमंत्री। कौन करता है? ये करता है मुख्यमंत्री। पहले जो योजना आयोग था इसे 2015 से घटा आ, मतलब हटा दिया गया है, मतलब समाप्त कर दिया गया है और इसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 से याद रखिएगा नीति आयोग लेकर आया गया है। क्या लेकर आया गया है? नीति आयोग। कमेंट में आप सभी एक बार लिखकर बताएंगे कि जो आ, आ, नीति आयोग है उसमें नीति एन I T I इसकी फुल फॉर्म क्या है। <clears throat> स्वतंत्र भारत में निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली लोकतंत्र के वास्तविक आधार के ही विपरीत है? दलीय प्रणाली, संसदीय प्रणाली, आर्थिक प्रणाली और जाति व्यवस्था। Which one of the following system in independent India goes against the very basis of democracy? Party system, parliamentary system, economic system और कास्ट सिस्टम। इनमें से कौन सा एक है जो स्वतंत्र भारत में जो लोकतंत्र की प्रणाली है उसके विपरीत जाती है? कौन सी एक धारणा, कौन सी एक प्रणाली, कौन सी एक व्यवस्था? तो अगर हम बात करते हैं व्यवस्था की, तो कौन सी व्यवस्था? तो यह है आपकी जाति व्यवस्था, जो कास्ट सिस्टम है, जो जाति व्यवस्था है, जो कास्ट सिस्टम है, ये लोकतंत्र के विरुद्ध जाता है, लोकतंत्र के इतर, लोकतंत्र के बाहर जाता है। तो ये आपको याद रखना, दलीय पार्टी लोकतंत्र के हित में है, संसदीय पार्टी लोकतंत्र के हित में है, और आर्थिक प्रणाली यानी कि अर्थव्यवस्था की बात करें तो वो भी लोकतंत्र के हित में है। तो बस ये याद रखना, ठीक। अच्छा, आगे अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई? जो भारत की संविधान सभा है, संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर है ना 1946, अंतिम 24 जनवरी 1950।
टोटल सत्र हुए हैं ग्यारह, है ना। ये किसके कहने पर बनाई गई थी? तो अगर बात करें इसे किसके कहने पर बनाया गया है, तो इसे बनाया गया है कैबिनेट मिशन के कहने पर, जो आया ही इसलिए था ताकि संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का निर्माण किया जा सके। ये 1946 में आया है। इससे पहले बेबेल, क्रिप्स और अगस्त प्रस्ताव आए थे, पर वो आ, कुछ ना कुछ कमी थी जो भारतीयों को पसंद नहीं आई और इस वजह से ये रिजेक्ट हो गए। जैसे अगर मैं बेबेल प्लान की बात करूं तो बेबेल प्लान सबसे पहले कब आया, तो याद रखिएगा जो बेबेल प्लान है ये आया है आपका 1945 में। अगर पूरी डेट याद रखनी हो तो जून चौदह, जून चौदह 1945 में आया है, ये आपको रखना है। अगस्त प्रस्ताव की अगर मैं बात करूं कि अगस्त प्रस्ताव कब आया है, तो अगस्त प्रस्ताव जो है ये 1940 में आया है और क्रिप्स मिशन जो है ये 1942 में आया है। ठीक, तो ये आपको याद रखना है। चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत में प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई? प्रांतों को स्वायत्तता दे दी गई इनमें से कौन से एक अधिनियम के तहत? भारतीय परिषद अधिनियम 1909, इसके तहत याद रखिएगा 1909 के तहत सबसे पहले जो मुस्लिम्स वगैरह थे ना, उनके लिए अलग से निर्वाचन के लिए एक मतलब बांटो और राज करो के लिए जो सांप्रदायिक चुनाव वगैरह के लिए वो वो इजाजत इन्हें दी गई थी, मतलब वोट डालने के लिए अलग से वोटिंग बूथ और वही लोग जो आज जिस धर्म के लोग हैं उसी धर्म के लोग वोट डाल सकते हैं, उनके लिए ये सब बनाया गया। ठीक है। <clears throat> अच्छा, आ, प्रांतों को स्वायत्तता यानी कि जो द्वैत शासन था वो प्रांतों से समाप्त कर दिया गया। प्रांतों को द्वैत जो द्वैत शासन था प्रांतों में वो समाप्त करके उन्हें स्वतंत्रता दे दी और केंद्र में द्वैत शासन लागू कर दिया गया और यह किया गया भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। हमारे संविधान का अधिकतर हिस्सा इसी से लिया गया है, भारत सरकार अधिनियम 1935 एक बड़ा हिस्सा हमने अपने संविधान में इसी अधिनियम से लिया है, तो ये याद रखिएगा। आगे, कौन सा जोड़ा अनुकूल नहीं है, कौन सा जोड़ा गलत है, कौन सी मैचिंग सही नहीं है, ये पूछ रहा है। कौन सा कंपेरेटेबल कंपेरेटेबल नहीं है, है ना। अच्छा, अनुच्छेद 16 समान अवसर की बात करता है, सही है। अनुच्छेद 14 विधि के अनुसार समानता, विधि के समक्ष समानता, बिल्कुल सही है। अगर मैं 18 की बात करूं तो सैनिक उपाधियों की अनुमति, यहां पर उपाधियों के अंत की बात की गई है, पर अगर सैनिक उपाधि देनी हो या जो शिक्षा से संबंधित उपाधि देनी हो तो उसकी इजाजत है, वो दे सकते हैं। पर 17 जो है वो उसमें उपाधियों का समापन नहीं है। उपाधियों का समापन जो है यह दो हजार, सॉरी आर्टिकल 18 में है। उपाधियों का जो समापन है मतलब किस तरह की, मतलब आप किसी को यह नहीं कह सकते कि ये भाई साहब ये आज से भारत के शेर खान है, इस तरह की कोई उपाधि नहीं दी जा सकती है ना। तो यह अंत कर दिया गया आर्टिकल 18 के तहत। अगर मैं 17 की बात करूं तो इसमें अस्पृश्यता का अंत है, अस्पृश्यता का अंत। मतलब कहने का यह है कि किसी भी स्तर पर जो अनटचेबिलिटी है इसे लागू नहीं होने दिया जाएगा। अगर ये होता है तो ये दंडनीय अपराध है। ठीक, <clears throat> आगे, निम्न में से कौन सा मूल अधिकार केवल भारत के नागरिकों के लिए? इनमें से किस प्रकार का मूल अधिकार है जो सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिकों के लिए ही है? Which of the following fundamental right is only for the citizen of India? देखो, आ, जीवन की स्वतंत्रता अधिकार भारत मानता है कि सबको जीने का अधिकार है, स्वतंत्र रहने का अधिकार है, जीने का अधिकार है, भारत मानता है, इसलिए सबको दे रखा है। समानता का अधिकार, भारत की फिलोसफी ये भी है, भारत कहता है सबको समानता का अधिकार देना चाहिए तो है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार तो भारत ये भी कहता है कि धर्म की स्वतंत्रता सभी के लिए है तो सभी ले सकते हैं। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता भारत सबको नहीं देता, इसलिए नहीं देता कि अगर आप देश के नागरिक हैं तो आप अपने देश के बारे में जो चाहें जैसा चाहें आप बोल सकते हैं, कर सकते हैं। लेकिन जाहिर सी बात है अगर देश के बाहर किसी को इस अधिकार को दे दिया जाए तो वो अपने हित से देश के खिलाफ और देश के साथ बोल सकता है। इसीलिए जो अभिव्यक्ति का अधिकार है ये सिर्फ और सिर्फ भारतीयों को दिया गया है, भारतीयों के बाहर इसको ये अधिकार किसी को नहीं दिया गया है। हमारे संविधान में निर्देशक सिद्धांत कानूनी न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय है, आंशिक रूप से अप्रवर्तनीय है, अर्ध प्रवर्तनीय है और कानूनी अदालतों द्वारा अप्रवर्तनीय है। The directive principles in our constitution, जो डीपीएसपी है जो कि आपके भाग चार में है, है ना, इसमें भाग चार आर्टिकल 36 से इक्यावन के बीच है, जिसे हमने आयरलैंड से लिया है। ये जो निर्देशक सिद्धांत है ये कानून द्वारा या अदालतों द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, कानूनी अदालतों द्वारा अप्रवर्तनीय है। क्या मतलब है प्रवर्तनीय और अप्रवर्तनीय का? देखो तो जैसे फंडामेंटल जो राइट हैं आपके, अगर आपको फंडामेंटल राइट को लेकर कोई इशू है, अगर आपके फंडामेंटल राइट का हनन हुआ है, तो आप डायरेक्ट कोर्ट में जा सकते हैं और कोर्ट की जो है यह जिम्मेदारी है कि आपके जो कानून का हनन हुआ है उसका मतलब उस पर एक्शन ले, ये उसकी जिम्मेदारी है। आपको आपके मौलिक अधिकार मिले, आप उनको भोगें, ये जो है आ, इसके लिए सुनिश्चित करना ये कोर्ट का जो है क्या है अधिकार है और उनका उत्तरदायित्व वो कोर्ट उसके लिए मना नहीं कर सकता। लेकिन डीपीएसपी ऐसी चीज है जिसमें अगर ऐसा होता है तो उसके चलते जो है क्या हो जाएगा, तो इसके चलते जो है याद रखिएगा इसमें यह है कि जैसे डीपीएसपी जो है, अगर डीपीएसपी जो है अगर दिक्कत लेते हैं, मतलब डीपीएसपी किसी भी डीपीएसपी का अगर आपका हनन होता है तो उसके चलते होगा ये कि आपका, आप उसे के लिए कोर्ट जाएंगे कि भाई साहब हमारे डीपीएसपी का हनन हो गया, तो कोर्ट कहेगा निकलो यहाँ से, जरूरत नहीं है तुम्हारी, है ना।
वो मतलब उसके लिए आप कोर्ट को ये नहीं कह सकते कि सुनो, अगर उसको अच्छा लगा तो वो कर सकता है, नहीं अच्छा लगेगा तो भगा देगा, है ना। तो ये आपको याद रखना है। प्रवर्तनीय नहीं है, मतलब आप जोर नहीं दे सकते कि नहीं लागू कराओ ही कराओ, ठीक। कानूनी अदालतों द्वारा वो लागू नहीं है। लैम्बर्ट का जो नियम है ये किससे संबंधित है? तो जो लैम्बर्ट का नियम है ये प्रदीप्त से संबंधित है, तो ये आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम में नियंत्रक महालेखा परीक्षक नामक पद का सुझाव दिया गया है? 1919 का अधिनियम, उन्नीस का अधिनियम, 1935 का अधिनियम, 1919 का अधिनियम। Which of the following act suggested the post of Comptroller and Auditor General? Article 1909, 1947, 1935 और 1900 सॉरी 1935 और 1919। कौन सा एक है जिसमें जो है महालेखा परीक्षक नामक पद का सुझाव दिया गया था? देखो जो कैग है ना, ये ऑलरेडी इन सबसे पहले क्या था, चलन में था, लेकिन कैग नाम से नहीं था। इससे पहले इसका जो नाम था वो सिर्फ इतना था और वो था महालेखाकार, महालेखाकार सिर्फ इस नाम से था। किससे? महालेखाकार नाम से जो है ये आ, चलन में था उस समय। इसको बाद में 1919 में, क्या 1919 में इसे सरकारी जो नियंत्रण था ना उससे मुक्त कर दिया था और इसका जो नाम है यह क्या कर दिया गया, इसका नाम कर दिया गया CAG, comptroller and auditor general, ठीक है। ये आपको याद रखना है। इसे सबसे महत्वपूर्ण पद बताया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। उन्होंने कहा था कि संविधान में जितने भी पद मेंशन है उनमें सबसे बेहतरीन और सबसे महत्वपूर्ण पद हो जाएगा आपका कैग, तो ये आपको याद रखना है। बलतोड़ा हिमनद स्थित है, जो बलतोड़ा हिमनद है ये कहाँ स्थित है ये आपसे पूछ रहा है। जैसे अगर आप इसे देखें, है ना, उम्मीद करता हूं दिख रहा होगा, यह जम्मू कश्मीर है अपना और लद्दाख है, ठीक है। तो ये डायमीर ग्लेशियर है और ये कोलोलुंगमा जो है ये आ, ग्लेशियर है, ये है बालतोरा ग्लेशियर। इसके आपके ऊपर जो है बियाफो है, यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये सियाचिन ग्लेशियर है, ये हिस्पार ग्लेशियर है, ये खुर्दोपिन ग्लेशियर है और ये बतूरा ग्लेशियर है, ठीक। तो ये आपको याद रखना। कई बार ऐसा होता है कि इन ग्लेशियर्स का क्रम पूछ लेता है, ऊपर से नीचे की ओर इनका क्रम पूछ लेता है और इसीलिए आपको ये याद रखने चाहिए और याद होने भी आपको चाहिए। आखिर ग्लेशियर हमारे ही हैं तो हमको याद होनी चाहिए ही चाहिए, ठीक। ये आपको यहाँ मिल जाएगी पीडीएफ में, तो आप लोग देख लीजिएगा इसे, है ना। चलिए, बालतोड़ा हिमनद स्थित है काराकोरम पर्वतमाला में, आल्प्स में, शिवालिक में या पामीर के पठार में। Baltoro glacier is located at, कहां पर यह लोकेटेड है? तो याद रखिएगा ये काराकोरम में है। ये जो रेंज है, ये ये जो रेंज है ये काराकोरम रेंज है। हिमालयन रेंज जो सबसे ऊपरी है, सबसे पहली है, जिसे बृहद हिमालय या महान हिमालय कहते हैं, काराकोरम के बाद शुरू होती है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। मतलब जो काराकोरम रेंज है ये हिमालय से पहले की है, ठीक।
आगे, एक्सरे की खोज किसने की थी? बेकेरल ने, रोएंटजन ने, बॉनलू ने और मैरी क्यूरी ने। Who discovered X-ray? Becquerel, Roentgen, Wanloo और मैरी क्यूरी, इनमें से कौन है जिसने एक्सरे की खोज की है? तो एक्सरे की खोज जो है ये रोएंटजन ने की है और 1895 में इसकी खोज इनके द्वारा की गई है। शायद ये तब 50 साल के होंगे तब जब इन्होंने इसकी खोज की थी, है ना। एग्जैक्ट नहीं पता तो उसको सीरियसली नहीं लेना, याद रखना ना 1895 में ही इन्होंने की है। बाद में इन्हें इसके लिए नोबेल पुरस्कार भी दिया गया है, तो ये याद रखिएगा। केमिस्ट्री में, शायद केमिस्ट्री में नोबेल पुरस्कार पाने वाले ये पहले व्यक्ति हैं, ठीक। <clears throat> द्वीप एक द्वीप एक द्वीप है, दमन से हटकर, महाराष्ट्र से हटकर, गोवा से हटकर और गोवा गुजरात से हटकर या गोवा से हटकर। Diu is a island away from Daman, away from Maharashtra, out of Gujarat यानी अवे फ्रॉम गुजरात या आउट ऑफ गोवा या अवे फ्रॉम गोवा। कहां से? तो याद रखिएगा जो क्वेश्चन ट्वेंटी है इसका सही जवाब हो जाएगा आपका सी, गुजरात से हटकर। अगर यहां पर आप देखें, देखो <clears throat> दमन, ये यहां पर है दमन और यहां पर है दीव, इन दोनों को दमन दीव कहते हैं। अब आ, जो है दादरा नगर हवेली और दमन दीव दोनों को एक ही कर दिया गया है। तो यहाँ अगर ये जो आप देख रहे हैं ना, ये गुजरात ये हिस्सा है, ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ना, ये गुजरात है, इससे हटकर दीव है, इससे यहाँ पर जो है इससे अलग है दीव, नीचे की ओर है, तो ये याद रखना इससे हटकर है ये। तो ये आपको क्या करना है, ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपका ये, भारत की संसद द्वारा दल बदल विरोधी कानून किस वर्ष में पारित किया गया था? In which year the anti defection law was passed by the parliament of India? दल विरोधी कानून जो है ये कब पारित किया गया है? तो अगर मैं बात करूं इसे पारित करने की, तो ये पारित किया गया है 1985 में, दल बदल विरोधी कानून। इसी के चलते जो है एक अनुसूची जोड़ी गई भारतीय संविधान में, और जिसका नंबर है दसवां, है ना। देखो मूल संविधान में अनुसूचियां मात्र आठ थी, ठीक है। उसके बाद नौवीं अनुसूची जोड़ी गई जो कि भूमि सुधार से संबंधित है, जो कि 1951 में पहले संविधान संशोधन द्वारा सबसे पहले अनुसूची जोड़ी गई। उसके बाद 1985 में राजीव गांधी की सरकार थी, तब यह दल बदल कानून के लिए जोड़ी गई। तीसरी जो है ये उन्नीस सौ बानवे में नगर ग्राम पंचायत के लिए जोड़ी गई, और उसके बाद आपका 1992 में ही आपकी बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई जो कि नगर पंचायत के लिए। किसके लिए? नगर पंचायत के लिए है। तो ये आपको याद रखना। कमेंट में लिखकर बताओ नगर पंचायत या मैं कहूं अनुसूची 12 जो है उसमें कितने विषय हैं और अनुसूची 11 में कितने विषय हैं, ठीक। <clears throat> परमाणु रिएक्टर में प्रयुक्त ईंधन है पेट्रोल, कोयला, जलने वाली गैसें, uranium. The fuel used in nuclear reactor is, आपको बताना कौन सा ईंधन प्रयुक्त होता है इसमें, तो याद रखिएगा इसमें यूरेनियम प्रयुक्त होता है। क्या होता है? यूरेनियम इसमें प्रयुक्त होता है। साथ में एक चीज और जो आपको याद रखनी है और वो क्या है, वो ये है कि जो यूरेनियम है, जो सॉरी जो न्यूक्लियर रिएक्टर है इसमें मंदक का काम करता है गुरुजल। गुरुजल को जो है हम कहते हैं भारी जल D two O deuterium oxide. Deuterium hydrogen का समस्थानिक है, दूसरे नंबर का वन एच टू जिसका सिंबल है वन एच टू समस्थानिक है, तो याद रखिएगा, ठीक। स्वेज नहर किस किस को जोड़ती है? तो देखो आ, ये क्या है, ये है आपका अफ्रीका, ठीक है, मान लो, और ये है मतलब लगभग लगभग ऐसा ही है, और यहाँ पर ये मेडिटेरियन सी है और यहाँ पर ये यूरोप वगैरह है। तो यहाँ जो है, जो मेडिटेरियन सी है ये, और ये जो लाल सागर है ये, इन दोनों को जोड़ती है आपका स्वेज नहर। यहाँ पर एक हिस्सा, ऊपरी हिस्सा ये है पोर्ट सईद और ये है आपका स्वेज पोर्ट। ये दो बंदरगाह हैं जो एक दूसरे से इसको जोड़ते हैं, स्वेज पोर्ट और पोर्ट सईद। तो स्वेज नहर जो है ये का किसे किसे जोड़ती है? ये जोड़ती है भूमध्य सागर और लाल सागर को। किसे? भूमध्य सागर और लाल सागर को ये जोड़ती है आपस में, तो ये याद रखिएगा। इसी तरह से एक नहर है आपकी पनामा, उससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो पनामा नहर है ये आपकी जोड़ती है किस किस को? अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर को। कहने का अर्थ ये है, जैसे मान लो <coughs> ये है नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, और ये है आपका साउथ अमेरिका, तो ये वाला जो हिस्सा है ये है अटलांटिक महासागर और ये है पैसिफिक ओशियन। इन दोनों को यहाँ पर ये कृत्रिम है, आ, इन दोनों को जोड़ती है ये नहर पनामा नहर, जो 1999 से जो है पनामा को दे दी गई है और पनामा का इसका राष्ट्र, पनामा देश ने इसका राष्ट्रीयकरण कर लिया है, ठीक। आगे, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में तीनों अक्षांश रेखाएं अर्थात भूमध्य, कर्क और मकर रेखा गुजरती है? उत्तरी अमेरिका, एशिया, अफ्रीका, दक्षिण America. Through which of the following continent all the three lines of latitude adjust equator, Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn pass through? North America, Asia, Africa, South America. तीनों अक्षांश जहां से गुजरते हैं और वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका ये आ, अफ्रीका, जिससे तीनों गुजरते हैं, आपका Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और ट्रॉपिक ऑफ सॉरी और जो इक्वेटर है, तीनों इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, तीनों, ठीक है, गुजरती है किससे? अफ्रीका से। अफ्रीका में विकास न होने की वजह से इसे अंध महाद्वीप भी कहते हैं, ठीक है, अफ्रीका में विकास वगैरह ना होने की वजह से भी इसे अंध महाद्वीप कहते हैं। अफ्रीका वो जगह है जहां मानव का उद्भव हुआ, मानव कहते हैं पहला मानव उत्पन्न ही वहां हुआ था, ठीक, उसके बाद वो इधर उधर भग गया, लेकिन उत्पन्न वहीं हुआ था। रूसी क्रांति का प्रारंभ किस शहर से हुआ? जो रूसी क्रांति है इसका प्रारंभ किस शहर से हुआ है? सेंट पीटर्सबर्ग से, मॉस्को से, ओडेसा से या कजान से। From which city did the Russian revolution begin? देखो रशियन रेवोल्यूशन जो है ये 1917 से और आपका 23 तक हुआ है, 1917 से 23 तक हुआ है और इसका नेतृत्व किया था लेनिन ने। किसने? इसका जो नेतृत्व है ये किया था लेनिन ने, तो ये आपको याद रखना है। ये शुरू हुआ था सेंट पीटर्सबर्ग से। कहां से? ये शुरू हुआ था सेंट पीटर्सबर्ग से। पूरे विश्व के लिए सबसे पूरे विश्व में सबसे महत्वपूर्ण घटना है ये, ठीक। <clears throat> अच्छा, साथ में आपको याद रखना है कुछ बैचेस हैं जो ऑनगोइंग हैं आपके ऐप पर, SSC MAKER ऐप पर। इनमें एक है फौजी बैच जो कि है एसएससी जीडी के लिए, एक है आपका श्योर सिलेक्शन बैच जो कि है एमटीएस के लिए, एक है आपका प्री और मेंस सीजीएल के लिए आपका आरंभ बैच, और सीएचएसएल के लिए एक है आपका श्योर सिलेक्शन बैच। तो इन बैचेस से आपको जरूर जुड़ना है, महत्वपूर्ण बैच हैं, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जरूरी हैं, आपके एग्जाम में भी ये आते हैं। एक्स किरणें किस प्रकार की तरंगें हैं? अगर मैं बात करूं एक्स किरणें, जिनके बारे में हमने अभी देखा कि जो एक्स किरणें हैं इनकी खोज रोएंटजन ने की थी, विलियम रोएंटजन इनका पूरा नाम है। 1895 में इन्होंने इसकी खोज की थी। ये एक विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। किस प्रकार की तरंगे हैं? विद्युत चुंबकीय ये तरंगे हैं, तो ये याद रखिएगा। 27, निम्नलिखित में से कौन सा कण परमाणु के नाभिक से संबंधित नहीं है? इनमें से कौन सा कण है जो परमाणु के नाभिक से संबंधित नहीं है? न्यूट्रॉन, मेरॉन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। अब which of the following particles does not belong to the nucleus of an atom? इनमें से कौन सा एटम या मैं कहूं नाभिक से संबंधित नहीं है? तो देखो इलेक्ट्रॉन संबंधित है, पढ़ाई है आपने, प्रोटॉन संबंधित है, पढ़ाई आपने, न्यूट्रॉन भी संबंधित है, पर मेरोन आपने नहीं पढ़ा होगा, मेरोन इससे संबंधित नहीं है। तो जब संबंधित नहीं है तो जाहिर सी बात है, मतलब मेरोन पढ़ा ही नहीं है तो संबंधित क्या होगा, कुछ और है, पर यह नहीं है, ठीक। <clears throat> सौर ऊर्जा का कारण क्या है? सौर ऊर्जा का मतलब है सूर्य से ऊर्जा निकल रही है, जो सौर विकिरण है, जो सौर सूर्य से ऊर्जा निकल रही है, इसका कारण क्या है? नाभिकीय विखंडन या विखंडन अपक्रिया कह लूं, नाभिकीय संलयन या मैं संलयन अपक्रिया कह लूं, दहन अपक्रियाएं या रासायनिक अपक्रियाएं। Solar energy is a region, fission reaction, fusion reaction, combustion reaction और केमिकल रिएक्शन। किस प्रकार की ये रिएक्शंस हैं ये आपको बतानी है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन आपका 28, ध्यान दो। आ, सूर्य का जो प्रकाश है या सूर्य जो ऊर्जा उत्पन्न कर रहा है वो कारण है उसके अंदर होने वाली नाभिकीय संलयन। एक्चुअली में नाभिकीय संलयन होता क्या है? तो अगर मैं नाभिकीय संलयन की बात करूं तो याद रखिएगा नाभिकीय संलयन में, नाभिकीय संलयन में दो हल्के परमाणु मिलकर एक भारी परमाणु का निर्माण करते हैं, एक भारी परमाणु का जो है निर्माण करते हैं, उस क्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। और यही संलयन क्रिया उत्तरदायी है सौर ऊर्जा के उत्पन्न होने का, ठीक। तो याद रखिएगा। एक पारद मिश्रण का अनिवार्य घटक है एक अम्ल, पारा, एक अधातु और एक क्षारक। The essential component of a mercury mixture is, जो मरकरी मिक्सचर है ये आपको बताना अनिवार्य घटक है किसका, एक अम्ल, पारा, एक अधातु और एक क्षारक। तो याद रखिएगा क्वेश्चन आपका 29 और सही जवाब हो जाएगा आपका बी यानी कि पारा।
आगे, टीका या मैं कहूँ वैक्सीनेशन का आविष्कार किसने किया था? James Simpson, Christian Barnard, Alexander Fleming, Edward Jenner. Who invented vaccine? James Simpson, Christian Barnard, Alexander Fleming और एडवर्ड जेनर। आपको बताना है टीका की खोज सबसे पहले इनमें से किसने की। देखो टीका अगर मैं बात करूं सन, किस सन में ये संज्ञान में आया, तो 1796 को सबसे पहले टीके की खोज हुई, है ना। आ, टीके की खोज करने वाला कौन था? तो इस टीके की खोज की थी आपके एडवर्ड जेनर ने। किसने? एडवर्ड जेनर द्वारा जो है इसकी खोज की गई थी। तो ये आपको याद रखना। इसी टीके की खोज करने के कारण या इस पर खोज करने के कारण जो एडवर्ड जेनर है, इन्हें <coughs> इम्यूनो इम्यू इम्यूनोलॉजी, इन्हें इम्यूनोलॉजी का पिता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इन्हें इम्यूनोलॉजी का पिता कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक। आगे दिए निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ अपक्रिया करके हाइड्रोजन पैदा करती है? कारक हाइड्रोजन पैदा नहीं करती, सॉरी। निम्नलिखित में से कौन सी धातु है जो जल के साथ अपक्रिया कर जो है हाइड्रोजन पैदा नहीं करती है? आपको बताना है कौन सी एक हो जाएगी, पोटेशियम, कैडमियम, लिथियम और sodium. Which of the following metals does not react with water to produce hydrogen? मतलब हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने के लिए इसके साथ क्या है, अबक्रिया नहीं करती है। कौन सा एक इसमें से जो है ऑप्शन सही हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका बी, कैडमियम। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका बी यानी कि कैडमियम। तो ये आपको याद रखना है। आगे, किसी वस्तु के रेखीय संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगने वाले फिल इन द ब्लैंक्स के समानुपाती होती है। आवेग, गतिज ऊर्जा, बल और आघूर्ण। The rate of change of linear momentum of an object is proportional to the fill in the blanks acting on it. Impulse, kinetic energy, force और मूवमेंट। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन आपका 32। क्या पूछ रहा है? किसी वस्तु के रेखीय संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगने वाले फिल इन द ब्लैंक्स के समानुपाती नहीं होती। तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है यह हो जाएगा आपका सी यानी कि बल। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका सी यानी कि बल। तो ये आपको याद रखना है। घेंगा, आ, इसे बोलते हैं एस्फोफेगस, है ना, ये घेंगा यहां पर निकलता है। किसकी कमी के कारण होता है? इनमें से कौन सा एक है जिसकी कमी के कारण घेंगा रोग हो जाता है? लोहा, आयोडीन, पोटेशियम या sodium. Oesophagus is caused due to deficiency of which of the following. Basically ये आहार नाल के नीचे ये वाला जो हिस्सा है ना, इसे को एगो ईसोफेगस भी कहा जाता है और यहीं पर यह रोग होता है, इसलिए इसे ईसोफेगस रोग कहते हैं, है ना। आयरन, आयोडीन, पोटेशियम और सोडियम। तो याद रखिएगा आयोडीन की कमी से आपने कभी, अगर आपने कभी दूरदर्शन वाले पुराने एड्स देखे हो तो उनमें घेंगा की कमी से रोग के लिए हमेशा कहा जाता था, एक ऐड आता था कि नमक वो प्रयोग करें जिसमें आयोडीन की अधिकता हो, या मतलब जिसमें आयोडीन हो, जिसमें आयोडीन ना हो उस नमक को प्रयोग ना करें, क्योंकि जब आयोडीन की कमी होगी उससे आपको घेंगा रोग होने की समस्याएं बढ़ जाती हैं। ठीक, निम्नलिखित द्रवों में से कौन से द्रव का बाष्पन अधिक तीव्रता से होता है? अब आपको यह बताना है इनमें से किसका जो बाष्पन है, कौन सा द्रव है जिसका बाष्पन है वो अधिक तीव्रता से होगा। देखो जिसका बाष्पन अधिक तीव्रता से होगा इसका मतलब है उसका क्वथनांक कम होगा। कहने का मतलब यह है कि अगर किसी का क्वथनांक दो है और किसी का क्वथनांक तीन है तो ज़ाहिर सी बात है इसका क्वथनांक, क्वथनांक मतलब जहाँ जल या द्रव बाष्प में बदल जाता है, जहाँ जल या द्रव बाष्प में बदल जाता है उसे क्वथनांक कहते हैं। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर दो की, जिसका दो डिग्री टेम्परेचर है, तो जैसे ही दो डिग्री टेम्परेचर पकड़ेगा वो द्रव जो है बाष्प में बदल जाएगा। जिसका तीन डिग्री है तो जब तक वो तीन डिग्री नहीं पहुंचेगा ये बाष्प में नहीं बदलेगा। तो ज़ाहिर सी बात है जो पहले दो डिग्री पहुँच जाएगा वो बाष्प में बदल जाएगा। यानी कि जो पहले अधिक तीव्रता से जो बाष्प में बदले इसका मतलब है उसका क्वथनांक कम है। जल, मिट्टी का तेल, एल्कोहल और पेट्रोल, इनमें से कौन सा एक है इसे हम देखते हैं। तो देखो अगर मैं जल के क्वथनांक की बात करूँ तो इसका हंड्रेड डिग्री है, है ना। अगर मैं केरोसिन या मिट्टी के तेल की बात करूँ, है ना, इसका अगर मैं केरोसिन या मिट्टी के तेल की बात करूँ तो इसका क्वथनांक कितना है, तो याद रखिएगा इसका है 130 से 300 डिग्री के बीच में, ठीक है, 150 से 300। अगर मैं बात करूँ पेट्रोल की, किसकी, अगर मैं बात करता हूँ पेट्रोल की तो इसका कुछ 95 परसेंट के लगभग डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग है। पर अगर मैं एल्कोहल की बात करता हूं, किसकी, अगर मैं एल्कोहल की बात करूँ तो याद रखिएगा इसका है 78 डिग्री सेंटीग्रेड। तो सबसे पहले बाष्पित होने वाला इनमें से कौन सा है, तो सबसे पहले इनमें से जो बाष्पित होगा ये होगा आपका एल्कोहल। पक्षियों में प्राय एक ही होता है क्या, अंडाशय, फेफड़ा, बरसण और गुर्दा या router. What is usually the same in birds, ovary, lungs, testis, testis और किडनी राउटर। सॉरी किडनी है, राउटर इसमें नहीं है, गलती से आ गया है। इनमें से कौन सा है जो आ, किसमें पक्षियों में एक ही पाया जाता है, ये आपको बताना है। अंडाशय, फेफड़ा, वृषण और गुर्दा। तो याद रखिएगा इसके लिए जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आपका अंडाशय। जो पक्षी हैं उनमें एक ही अंडाशय पाया जाता है, अधिकतर प्राय एक ही अंडाशय इसमें पाया जाता है। अपवाद हर जगह है, प्रकृति ने भी अपवाद दिए, जैसे महिलाएँ हैं जो आ, जो आ, मतलब बच्चा वगैरह पैदा कर सकती हैं। हाँ, पर कुछ टाइम पहले की खबर है, अभी नहीं, मतलब साल हो गए, चाइना में एक आदमी पैदा हुआ, वो बच्चा लेके पैदा हुआ, मतलब बच्चादानी लेके पैदा हुआ, जिससे कि वो भी बच्चा गर्भ रोक सकता था। प्रकृति के नियम है, चेंज हो सकते हैं, तो इसमें अपवाद भी देखने को मिलते हैं, इसलिए उसमें शब्द है प्राय, ठीक है। मतलब जैसे हमारा जो हार्ट है वो जिस साइड होता है, बहुत से लोग हैं दूसरी साइड लेके पैदा होते हैं, है ना, तो मतलब राइट और लेफ्ट दोनों जगह हार्ट जो है देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसे मोस्टली हमारा लेफ्ट में होता है, बहुत से ऐसे होते हैं जो राइट में लेके पैदा होते हैं। मतलब अभी मैंने ये बात बोली तो बहुतों को ये लगा होगा इन्हें मालूम ही नहीं कौन से पे, हाँ तो मैं बता ही दे रहा हूँ, है ना, तो याद रखना, मैं बस समझाने के पर्पज से बता रहा था। आगे, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? के संतानम, ए के चंदा, पी वी राजमन्नार और के सी Niyogi. Who was the chairman of first finance commission? तो याद रखिएगा जो के सी नियोगी हैं, ये जो वित्त आयोग आर्टिकल 280 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा गठित किया जाता है पांच वर्षों के लिए, उसके पहले अध्यक्ष के सी नियोगी थे। के संतानम एक समिति बनी थी जो कि भ्रष्टाचार के विरुद्ध थी और जो लाल बहादुर शास्त्री हैं उनके समय पर यह बनाई गई थी। ए के चंदा या ए के चंद की मैं बात करूं तो <coughs> सॉरी, अगर मैं पी वी राजमन्नार की बात करूं तो याद रखिएगा इन्होंने आ, जो है सिफारिश की थी कि जो सिविल सर्विसेज है जैसे आईएएस या आईपीएस जो हैं, इनको क्या करना चाहिए, इनको जो है बर्खास्त कर देना चाहिए, अब इसकी आवश्यकता नहीं है। ऐसी जो आ, रिपोर्ट है वो पीबी जो राजमन्नार की समिति है उसमें दी गई थी, ठीक है। आगे, राउटर निम्नलिखित में से किस लेयर में प्रयुक्त होता है? राउटर जिन्होंने वाईफाई वगैरह लगवाया होगा आपको पता होगा, वाईफाई के साथ एक राउटर आता है जब लगाते हैं। बेसिकली राउटर करता क्या है, तो जो राउटर जो है ना वो डेटा प्राप्त करता है, है ना, सिग्नल्स की फॉर्म में, और फिर उसे प्रसारित कर देता है जिससे कि आप और राउटर से सिग्नल लेके आप उसका यूज कर सके, है ना। तो ये डेटा प्राप्त करता है फिर आपको प्रसारित कर देता है, यानी कि आप या कोई और आपके दोस्त वगैरह मित्र जो भी इससे कनेक्टेड है वो सब उस डेटा का प्रयोग कर सके, ठीक है। <clears throat> ये बेसिकली राउटर करता है, ठीक है। एक तरह से कहें तो जो डेटा पैकेट आता है उसको ट्रांसफर ये करता है, स्थानांतरण उसका करता है। आ, इसमें आ, किस लेयर में ये प्रयुक्त होता है, तो जाहिर सी बात है ये नेटवर्क की लेयर में प्रयुक्त होगा। किसमें? नेटवर्क लेयर में जो है ये प्रयुक्त होता है, नेटवर्क ही है ना एक, तो ये आपको याद रखना है। आगे, <clears throat> अल्कोहलिक किण्वन बनाया जाता है, जो अल्कोहलिक किण्वन है ये बनाया जाता है छत्रक के द्वारा, ठीक है। आ, उसके अलावा अगर मैं बात करूं वायरस के द्वारा, अगर मैं बात करता हूं आपके अमीबा के द्वारा या खमीर के द्वारा, तो जो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन है ये बनाया जाता है आपके यीस्ट या खमीर के द्वारा। होता यह है जो किण्वन है, किण्वन में जो शर्करा है, किण्वन में जो शर्करा है ये एथिल एल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 में टूट जाती है जब हम किण्वन कराते हैं, है ना। तो जो शर्करा है वो, जो शुगर है वो एथिल एल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाती है। फेफड़ों के आवरण को क्या कहते हैं? जो फेफड़े हैं इसका जो आवरण है इसे क्या कहते हैं? फेफड़े, ये टीबी वगैरह जब किसी को होता है, ट्यूबरकुलोसिस जो होता है, उससे प्रभावित होने वाला जो अंग है वो फेफड़ा ही है।
इसका जो आवरण होता है इसे क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा इसे कहा जाता है फुफ्फुस झिल्ली। क्या बोलते हैं? फुफ्फुस झिल्ली। ठीक, <clears throat> आगे, रक्त का कौन सा घटक रक्त में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? रक्त का आरबीसी का कौन सा घटक है जो सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? देखो आरबीसी में चार घटक पाए जाते हैं। कितने कंपोनेंट्स हैं? चार कंपोनेंट्स हैं। उम्मीद करता हूं आप यहां पर देख रहे होंगे, नहीं देख रहे हैं तो देख लो, मैं इसे बड़ा कर देता हूं। और देखो कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड यहां पर है, एक कंपोनेंट है प्लाज्मा, एक है white blood cells and platelets, दो है, है ना, व्हाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट, और बाकी है रेड ब्लड सेल्स। इसमें सबसे ज्यादा मात्रा में अगर आप यहां पर देखें भी तो सबसे ज्यादा पाया जाता है प्लाज्मा, उसके बाद है रेड ब्लड सेल्स और उसके बाद है white blood cells and platelets. देखो रेड ब्लड सेल्स ये क्या करती है, जो है ऑक्सीजन कैरी करने वाले टिश्यू, जो ऑक्सीजन है <clears throat> इसे टिश्यू तक लेके जाती है, ठीक है। प्लेटलेट्स ये क्या करती है, ये क्लॉटिंग वगैरह में काम आती है। जैसे अगर आपने जैसे चोट वोट लग जाती है ना, तो क्लॉटिंग करने के लिए पहले देखा होगा हल्का सा पानी निकलता है, उसके बाद धीरे धीरे खून बनता है, तो वो क्लॉटिंग में मदद करती है। Plasma maintain blood volume and blood pressure and prevent excessive bleeding, मतलब ये क्या करता है, आपका जरूरत से ज्यादा खून ना निकले इसे प्रिवेंट करता है। आपका ब्लड जो है वो उस पर जो प्रेशर है वो उसका वॉल्यूम, उसका आयतन क्या, मतलब बहुत ज्यादा मोटा पतला, मतलब एक समान स्थिति में रहे जिससे कि ये वेन्स में या नसों में एक जगह से दूसरी जगह आवागमन कर सके, इसके लिए करता है। और व्हाइट ब्लड सेल्स जो है ये क्या करती हैं, जब भी इन्फेक्शन वगैरह होता है तो उससे लड़ने का काम जो है ये व्हाइट ब्लड सेल्स करती हैं। कहने का मतलब है चोट लगे ध्यान रखना, एक हल्का सा जब भी खून निकलना बंद होता है तो हल्का सा कुछ पीला सा या हल्का सा जो सफेद सा ना कुछ पानी सा निकलता है, वो प्लेटलेट्स है, ठीक है। आ, मतलब समझाने के पर्पज से कह रहा हूँ, क्योंकि वही जो है ना वो आ, आपकी ब्लड क्लॉटिंग वगैरह में मदद करती है। इन्फेक्शन जैसे मिट्टी वगैरह गिर गई या किसी चीज से जैसे लोहे से लग गए तो उसके कीटाणु जब जाएंगे तो उन इन्फेक्शन से लड़ने में मदद कौन करती है, तो वो मदद करती है व्हाइट ब्लड सेल्स, ठीक है। आपका खून गाढ़ा, मतलब ऐसा ना हो कि एक जगह जम जाए, बहुत ज्यादा गाढ़ा हो जाए जो नसों में जा ना पाए। आप किसी ऐसी चीज पर जहां बाहर से प्रेशर लग रहा है तो उन सब चीजों को कंट्रोल करती है आपकी कौन सी, तो याद रखिएगा ये सब कंट्रोल करता है आपका प्लाज्मा। रेड ब्लड सेल्स जो होती हैं ब्लड में, ये इतना कंट्रोल करती हैं कि जो आपकी ऑक्सीजन है इसे टिश्यूज तक लेके जाती हैं। ब्लड में जो ऑक्सीजन मतलब जो ब्लड जो आरबीसी है, ये जो आपके टिश्यूज हैं, जो ऊतक है, वहां तक जो है ब्लड सॉरी ऑक्सीजन लेकर जाती है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक। आगे, अच्छा इसमें आंसर नहीं लगाया ना मैंने, प्लाज्मा। आगे, नया पूंजी निर्गम रखा जाता है द्वितीयक बाजार में, प्राथमिक बाजार में, काला बाजार में, अलभ्य वस्तु बाजार में। New capital issue is placed, जब न्यू कैपिटल इशू की जाती है तो कहां की जाती है, यह प्राइमरी मार्केट में की जाती है। आगे, भारतीय अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक तथा निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? उपक्रमों पर स्वामित्व, आर्थिक गतिविधियों की प्रकृति, कच्चे माल का उपयोग और रोजगार नीतियां। In Indian economy on what basis are the sector classified into public and private? Ownership of take undertaking, nature of economic activities, use of raw materials और एम्प्लॉयमेंट पॉलिसीज। आपसे पूछ रहा है भारतीय अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक तथा निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? कैसे हम वर्गीकृत वर्गीकृत कर सकते हैं कि जो अर्थव्यवस्था है ये निजी है और दूसरी आ, जो है आपकी सार्वजनिक है। तो ये जो है निर्धारित होता है उपक्रमों पर स्वामित्व पर कि किस उपक्रम पर किसका स्वामित्व है। जैसे निजी का स्वामित्व है तो निजी, और अगर सभी का या सरकार का या राज्य का स्वामित्व है तो वो समाजवादी। ठीक, <clears throat> आगे द रेड साड़ी जो है ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो याद रखिएगा द रेड साड़ी जो है ये जोबियन मैरो के द्वारा, मोरो के द्वारा लिखी गई है। यह सोनिया गांधी पर लिखी गई पुस्तक है। और जेबियन मोरो की और बुक्स कौन कौन सी हैं तो याद रखिएगा इनकी एक बुक है पैशन इंडिया। ठीक है, कौन सी? पैशन इंडिया, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा याद रखिएगा the mountains and the Buddha, the mountain and the Buddha, ये आपको याद रखना है। द लाइफ ऑफ अदर्स ये नील मुखर्जी की है, द लाइफ्स ऑफ अदर किसकी है? नील मुखर्जी की है, तो ये आपको याद रखना है। आगे नृत्य शैली और उससे संबंधित राज्य के सहयोग, आ, कौन सा एक सही है? तो याद रखिएगा जो पड़ियानी है ना केरल का है, पड़ियानी नृत्य केरल से संबंधित है। कालबेलिया राजस्थान से है। हांगटा की अगर मैं बात करूं तो ये मणिपुर से है। और दलखाई की मैं बात करूं तो याद रखिएगा जो दलखाई है ये कहां से है? तो ये है उड़ीसा से संबंधित। किससे? उड़ीसा। आगे no full stop in India इस पुस्तक के लेखक कौन है? No full stop in India इस पुस्तक के लेखक कौन है? नीरज सी चौधरी, वेद मेहता, आर के नारायण और Mark Tully. Who is the author of the book no full stop in India? तो याद रखिएगा ये मार्क टुली ने लिखी है। किसने? मार्क टुली ने। आर के नारायण की कुछ बुक है जो आपको याद रखनी है, जैसे मालगुडी डेज, कौन सी? मालगुडी डेज। इसके अलावा द गाइड. ठीक है, नीरज सी चौधरी की कौन सी है? तो याद रखिएगा पैसेज टू इंग्लैंड, पैसेज, रुक जाओ लिख देता हूं पूरा, आ, आ पैसेंजर टू इंग्लैंड है ना, इंग्लैंड। अच्छा, और एक है आपका आ, कल्चर इन बैगिटी वैनिटी बैग, क्या है? कल्चर इन वैनिटी बैग, ये आपको याद रखनी है, नीरज सी चौधरी की बुक है। एक चीज और जो आपको अब यहाँ पर याद रखनी है वो ये कि आपकी एक क्लास सुबह छह बजे है करंट अफेयर की अश्विनी सर की, एक क्लास है आपकी सुबह नौ बजे गुलशन सर की मैथ की, एक क्लास है आपकी ग्यारह बजे जो कि अभी चल रही थी जीएस की सुबह, एक क्लास है आपकी दोपहर दो बजे हिंदी की, मैं कराता हूँ रोज दो बजे, तो इससे जुड़िएगा। एक क्लास है आपकी शाम को चार बजे रीजनिंग की आ, निखिल सर की, एक क्लास है आपकी शाम को छः बजे आ, आपके अपने अश्विनी सर की आ, किसकी है, तो याद रखिएगा ये है <clears throat> स्टैटिक जीके की। एक क्लास आपकी रात आठ बजे मैथ और रीजनिंग आपके अपने अजय सर की। तो इन क्लासेस के साथ जुड़ना है। जिन बच्चों ने अभी तक इस क्लास को शेयर नहीं किया है शेयर कर दीजिए, जिन्होंने लाइक नहीं किया है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए। याद रखिएगा आप सभी के लिए ऐप पर कुछ बैच ऑनगोइंग है, जैसे आ, आपका फौजी बैच है 299 में SSC GD के लिए, सीजीएल के लिए आपके पास आरंभ और बैच है जो प्री और मेंस के लिए है, एमटीएस के लिए आपके पास है श्योर सिलेक्शन बैच, और सीएचएसएल के लिए है श्योर सिलेक्शन बैच, ठीक है। सीएचएसएल और एमटीएस के लिए दोनों श्योर सिलेक्शन बैच हैं, एक एमटीएस के लिए 299 में, 350 में आपका सीएचएसएल के लिए, तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा बार बार की झिकझिक से बचने के लिए, कहने का मतलब ये है कि बार बार तैयारी करो फिर फेल हो जाओ, फिर तैयारी करो फिर फेल हो जाओ, इन सारी समस्याओं से निजात पानी है ना तो और फौजी बैच ज्वाइन कीजिए SSC GD का। हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए ये बैच है 299 में, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं और ऑफर सीमित समय के लिए। जो बच्चे वाकई में इस बार में सफलता चाहते हैं, जो चाहते हैं कि इस बेरोजगारी से कूद के रोजगार वाले सेक्टर में चले जाएं, तो उसके लिए ये फौजी बैच है, तो जरूर ज्वाइन करें। आपको ये बैच मिलेगा SSC MAKER ऐप पर, SSC MAKER ऐप मिलेगा गूगल प्ले स्टोर पर। ये वो नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। कोई भी डाउट है, जिस तरह के भी डाउट है, आप सारे डाउट अपने यहाँ पर जो है आ, पूछ सकते हैं फोन करके, ठीक है। आप सभी के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए स्पेशल बैच है 399 में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये वो नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। मैथ और रीजनिंग के लिए रोज रात आठ बजे एकदम बेसिक से आपके अपने अजय सर क्लास को कराते हैं। अजय सर आपको बताते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलते हैं, कैसे आप इन्हें एकदम बेसिक से कर सकते हैं, कैसे ट्रिक लगा के कम से कम समय में कर सकते हैं, कैसे आप इन सारे प्रश्नों में कहीं उलझ सकते हैं, कैसे आप उनसे बाहर निकल सकते हैं, ये अजय सर अपनी क्लास में कराते हैं। बहुत ही इनोवेटिव वे में क्लास होती है, अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों को यहाँ पर कराया जाता है, तो इस क्लास के साथ जरूर जुड़िएगा। कुछ लिंक हैं, जैसे ये है, ये है ऐप का लिंक, इस पर क्लिक करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जाके प्ले स्टोर पर जाके अगर आप SSC MAKER सर्च करेंगे तो वहाँ आपको ये ऐप मिल जाएगा। यहाँ मिलेगा आपको daily quiz, mock test, important notes, e book और बहुत ही सुविधाएं। आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। जिन बच्चों ने हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है वो बच्चे हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम एक ऐसा चैनल है जिस पर आप अपनी हर एक क्ला, आपकी हर एक क्लास शेयर होती है, जिससे कि कोई क्लास मिस ना हो। कोई नया इनिशिएटिव या थॉट है तो वो भी यहीं पर शेयर होता है। साथ में आपके एग्जाम से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन आते हैं तो वो भी यहीं पर प्रोवाइड कराए जाते हैं, ठीक है। तो इसे आप जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। और ये है आपके अपने परिवार SSC MAKER का यूट्यूब चैनल का लिंक, तो इसे आपको शेयर करना है अधिक से अधिक, जिससे कि अधिक से अधिक बच्चे क्लास के साथ जुड़े। आपको इस क्लास को लाइक और शेयर जरूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबाना है। याद रखिएगा, पेन पेपर लेकर बैठा कीजिए, बहुत सी चीजें हैं जो आपको नहीं मिलती हैं, जो आपने पढ़ी होती हैं पर आपको याद नहीं होती, तो उन्हें लिख कर रख लो, बार बार पढ़ो, रिवाइज करो, जिससे कि एग्जाम के समय आप उन्हें गलत ना करो। आज की क्लास के लिए इतना ही, चलिए कल मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।